हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का इंटरनेशनल फ़्लाइटों की आज की इस नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि इंटरनेशनल फ़्लाइटों से आप सभी लोगों के लिए क्या क्या ज़रूरी खबरें सामने आ रही है। तो पहली बड़ी खबर की जानकारी ले लेते हैं जो कि यहाँ पर चेन्नई Airport की तरफ से आ रही है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताते चले कि चेन्नई Airport से अफ्रीका की नई एयरलाइंस कंपनी जिसका नाम इथोपियन एयरलाइंस है, वो अपनी फ़्लाइट अफ्रीका के अदीस अबाबा के लिए operate करेगी। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले ये जानकारी सामने आ रही है कि दिल्ली, मुंबई और बेंगलुरु से भी अफ्रीका के लिए सीधी उड़ानें operate करेगी, जिससे कि जो भी पैसेंजर्स अफ्रीका के अदीस अबाबा जाना चाहते हैं, ऐसे सभी पैसेंजर्स इथोपियन एयरलाइंस की फ़्लाइट से ट्रैवल कर सकेंगे। और इसके अलावा यहाँ पर यह भी जानकारी सामने आ रही है कि एक बार ये चेन्नई Airport से अपनी फ़्लाइटों को operate करना शुरू कर देगी, उसके बाद ये हैदराबाद और अहमदाबाद से भी अपनी सीधी फ़्लाइटों को operate करना चालू कर देगी। आपको बताते चले कि कुल मिलाकर यह है कि इथोपियन एयरलाइंस भारत के लगभग सभी Airport से अफ्रीका के लिए अपनी फ़्लाइटों को operate करने की योजना बना रही है, जो कि सप्ताह में तीन दिन अफ्रीका के अदीस अबाबा के लिए अपनी फ़्लाइटों को operate करेगी। इसके साथ साथ दोस्तों आगे बढ़ते हैं और एक और बड़ी खबर की जानकारी ले लेते हैं जो कि यहाँ पर सिंगापुर एयरलाइंस कंपनी की तरफ से आ रही है। तो आपको बताते चले कि सिंगापुर एयरलाइंस कंपनी ने यहाँ पर ये जानकारी शेयर की है कि वो 30 October तक कोरोना वायरस से पहले जिस तरीके से अपनी फ़्लाइटों को भारत से operate करती थी, ठीक उसी तरीके से फिर दोबारा से अपनी फ़्लाइटों को चालू करेगी। अभी की बात करें तो इस समय चेन्नई Airport से सप्ताह में 10 फ़्लाइटें operate करती है, लेकिन ये जानकारी सामने आ रही है कि अब वो अपनी फ़्लाइटों की कैपेसिटी को बढ़ाकर 17 करने जा रही है। ठीक इसी तरीके से कोची से 14 वीकली फ़्लाइटें और बेंगलुरु से 16 वीकली फ़्लाइटें सिंगापुर के लिए operate करेगी। जी हाँ दोस्तों, सिंगापुर एयरलाइंस ने यहाँ पर साफ साफ ये जानकारी दे दी है कि वो भारत के सात Airport से एक सप्ताह में छियानवे फ़्लाइटें operate करेगी। जिस तरीके से वो कोरोना वायरस से पहले अपनी फ़्लाइटों को operate करती थी, ठीक उसी तरीके से वो फिर दोबारा से भारत से अपनी फ़्लाइटों को operate करना शुरू कर देगी। तो दोस्तों ये एक अच्छी खबर है उन सभी भारतीय लोगों के लिए जो भारतीय भी सिंगापुर एयरलाइंस कंपनी से भारत के इन सात Airport से सिंगापुर ट्रैवल करके जाना चाहते हैं, तो ऐसे सभी लोग अब सिंगापुर एयरलाइंस से भी ट्रैवल कर सकेंगे। इस समय यही दो लेटेस्ट खबरें सामने आ रही थी जिसकी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिली है। वीडियो यदि आप लोगों को अच्छी लगी हो, काम की लगी हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और एयरलाइंस ट्रैवलिंग से आने वाली और भी खबरों की यदि आप जानकारी लेना चाहते हैं तो चैनल के साथ जरूर बने रहें।